नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की जब हम तैयारी करते हैं तो उसमें करंट अफेयर्स का एक बहुत महत्वपूर्ण रोल देखा जाता है। कई सारे प्रश्न वहाँ से पूछे जाते हैं। लेकिन अगर हम लोग बात करें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की, तो यहाँ पर यह महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो भी परीक्षा वो लोग कंडक्ट कराते हैं, चाहे वो अपर पीसीएस की हो या आर ओ आर ओ या बी ओ, किसी भी परीक्षा में हम लोग देखें तो उसमें जो करंट अफेयर्स के नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, उनका वेटेज काफ़ी ज़्यादा होता है। तो आज का ये वीडियो हम लोग इसी लिहाज से समझ रहे होंगे, करंट अफेयर्स पहली बात तो ये कितना इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, क्या हम लोग इसकी स्ट्रेटजी प्रिपेयर कर सकते हैं और कौन सी ऐसी मैगजीन्स या बुक्स हैं जिनको हम लोग फॉलो करें तो हमारा ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो, क्योंकि कई सारी मैगजीन्स ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं। हम लोग किस magazine को आधार बनाएं जो हमारे इस उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के आर ओ ए आर ओ परीक्षा के लिए ज़्यादा लाभकारी सिद्ध हो। तो चलिए अगर हम लोग सीधा टॉपिक पे आएँ तो आर ओ ए आर ओ यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जो सहायक समीक्षा अधिकारी और समीक्षा अधिकारी की परीक्षा होती है, सबसे पहली बात तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं, कई सारे बच्चों का काफ़ी सारा कमेंट्स ऐसा आता है, चाहे वो टेलीग्राम ग्रुप पे या वीडियो के नीचे, कि ये परीक्षा हर वर्ष होती है या नहीं होती है। तो आप ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि ये परीक्षा पहली बात तो हर वर्ष नहीं होती है। पिछले वर्षों में अगर देखा जाए तो 2014 में ये हुई थी, पिछले अगर 10 वर्षों की बात की जाए तो 2014 में हुई, 16 में हुई, 17 में हुई, 16 का री एग्जाम हुआ, ये आपका 2020 में हुआ था, 2021 में हुई। तो ऐसे करके पिछले 10 वर्षों में ये चार बार ही केवल देखने को मिली, तो हर वर्ष ये नहीं आती है। 2022 में इसके आने की प्रबल संभावना है, जिसके बारे में ऑलरेडी आपको एक वीडियो के माध्यम से समझा दिया गया है। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि करंट अफेयर्स से इस परीक्षा में आर ओ आर ओ की जो जीएस की परीक्षा होती है, जीएस का पेपर आपको पता ही है कि इसमें 140 मार्क्स का आता है और hindi आता है आपका 60 मार्क्स का, टोटल 200 का आपका ये प्री होता है। तो चाहे प्री हो या मेंस हो, मेंस में भी जो आपकी जीएस आती है 120 मार्क्स की, उसमें भी, तो इन दोनों ही परीक्षा में, जीएस की परीक्षा में, उसमें काफ़ी सारे मार्क्स का वेटेज जो है वो हमें यहाँ पे करंट अफेयर्स को देखने को मिलता है। कितने मार्क्स का, तो देखिए 2014 में ये पूछा गया 21 मार्क्स का, 2016 में था आपका ये 10 मार्क्स का, 17 में 24 और 16 की जो री एग्जाम हुआ था उसमें ये था 23 मार्क्स का, और अगेन 2021 में भी ये 23 मार्क्स का। तो अगर एक हम एवरेज इसका बैठा के चलें तो लगभग ये जो है एवरेज आपका इसका आ रहा है बाईस तेईस नंबर का, आपका ये मान के चलिए कि आपके प्रश्न हो सकते हैं। अब ये एवरेज मुझे पता है कि ये एग्जैक्ट एवरेज नहीं है इसका, इसमें मैंने अपर पीसीएस और जो आर ओ आर ओ की या बीओ की जो परीक्षा लेटेस्ट में हुई थी, तो लेटेस्ट में क्या एक ट्रेंड रहा है इसका, उसके एनालिसिस पे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो हाल के वर्षों में जो परीक्षा हुई उसमें जितना प्रश्न पूछा जा रहा है उसके हिसाब से ही 22 से 23 प्रश्न आपकी परीक्षा में इसमें पूछे जाने की संभावना ठीक ठाक बनती है। तो अब देखिए ये अगर 22-23 प्रश्न यहाँ से पूछे जाने हैं, आपको भी पता है करंट अफेयर्स पढ़ना थोड़ा टफ रहता है, परंतु वो इतना भी टफ नहीं होता है, इतना भी ज़्यादा उसका कंटेंट नहीं होता है जितना कि हिस्ट्री, पॉलिटी या ज्योग्राफी का। उसके लिए आप लोग एक एक दो दो तीन तीन बुक्स पढ़ते हैं। करंट अफेयर्स के लिए आपको बहुत कम कंटेंट पढ़ना है, वहाँ से आपको इवन हिस्ट्री और पॉलिटी, ज्योग्राफी इससे भी ज़्यादा जो है प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और किस सेक्टर से किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आते हैं, इस पे मैंने ऑलरेडी एक बहुत अच्छी वीडियो तैयार की है, जिससे आप लोगों को खुद ही एनालाइज कर लेंगे कि यहाँ पे अगर आर ओ आर ओ की हमें तैयारी करनी है तो हम किस वीडियो, किस जो है सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करें और किस पे थोड़ा कम फोकस करके भी हमारा काम चल जाएगा। तो इस लिहाज से एक वीडियो है, उसको आप देख लीजिएगा। अभी फ़िलहाल करंट अफेयर्स की बात कर रहे हैं तो करंट अफेयर्स में 22 से 23 प्रश्नों को अगर हमें तैयार करना है तो क्या ऐसा हम लोग कौन सी magazine फॉलो करें। मार्केट में कई सारी अवेलेबल हैं मैगजीन्स, तो उनमें अगर हम देखें तो सबसे पहली बात देखिए कि ये पेपर जो है आपका, ऐसा एक अनुमान है कि ये इसकी जो नोटिफिकेशन है वो हमें दिसंबर मंथ में देखने को मिल जाएगी। और अगर दिसंबर मंथ में देखने को मिलती है तो आपका पेपर जो है वो लगभग आप ये मान के चलिए कि अप्रैल के इर्द गिर्द ही ये संभावना बनती है कि इसका पेपर हो सकेगा। उससे पहले होना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि आपका जब नोटिफिकेशन आती है तो फिर उसको भरने का समय और ठीक ठाक समय चाहिए होता है सेंटर्स डिसाइड करने के लिए, एडमिट कार्ड लाने के लिए, उनकी एक वैधानिक तिथियाँ रहती हैं जिसको उन लोगों को कंप्लाई करना ज़रूरी रहता है। तो उस लिहाज से देखें तो अप्रैल के पहले तो ये होना मुश्किल है, अप्रैल या अप्रैल के बाद ही में इसकी संभावना बनती है। तो अभी देखिए कि आपके पास पर्याप्त समय है, आप अगर अभी से करंट अफेयर्स पे थोड़ा-थोड़ा ध्यान देने लगेंगे तो आपका पूरा का पूरा पोर्शन आप 23-24 नंबर आसानी से सुनिश्चित कर सकते हैं। क्या उसके लिए स्ट्रेटजी हम लोग अपना सकते हैं? देखिए अप्रैल के पहले ये परीक्षा होनी नहीं है, और करंट अफेयर्स का एक प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछा जाता है बच्चों द्वारा कि इसमें करंट अफेयर्स जो हमें कितने महीने की पढ़ना चाहिए, कितने मंथ्स की हम लोग करंट अफेयर्स पढ़ें। तो देखिए करंट अफेयर्स जो है वो इम्पॉर्टेंट है परीक्षा के लिहाज से, मेनली सिक्स मंथ्स का, मतलब जो लास्ट सिक्स मंथ्स हैं वो आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होते हैं, लास्ट सिक्स मंथ्स। परंतु आपको जो पिछला नाइन टू ट्वेल्व मंथ्स हैं उनसे भी आपको अवेयर होना ज़रूरी है। अवेयर का मतलब एक जनरल अवेयरनेस आपको हो कि आप इन नौ से बारह महीनों में भी क्या एक बड़ी घटना घटी है। जैसे अगर कोई बहुत बड़ी घटना है तो वो जो है इसमें ऑलरेडी वो आपके करंट अफेयर्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। तो एक मतलब स्ट्रेटजी वाइज अगर हम लोग देखें तो ये जो छः महीने हैं इस पर तो आप लोगों को बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से करना है इसको, लेकिन जो बाकी के उसके पहले के जो नौ से बारह महीने होते हैं वो आप लोग उसमें एक बार रीड कर जाइए, उसको अवेयर उससे रहिए सारी चीज़ों से, परंतु इस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। तो इस लिहाज से ये जो पैटर्न है इसके लिहाज से हम लोग क्या अपना जो है कौन सी बुक्स फॉलो करें, तो उस पर देखिए अभी जो आपका समय चल रहा है, यानी आप मान लीजिए कि अक्टूबर नवंबर का जो समय है, ये आप लगभग जो है इस एग्ज़ाम के मिड में खड़े हैं। मतलब अगर करंट अफेयर्स की हम लोग बात करें तो आप एकदम मध्य में खड़े हैं। मतलब यहाँ से आपको जो पिछले छः महीने हैं, लास्ट सिक्स मंथ्स हैं, ये आपको दिख रहा है, ओके, मैं इसको थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ। तो ये जो पिछले छः महीने हैं उनमें अगर देखिए अक्टूबर नवंबर में अभी हम लोग खड़े हैं, और यहाँ से आप पिछला छः महीना देखिए, लास्ट सिक्स मंथ्स और नेक्स्ट सिक्स मंथ्स, ये इनको दो भागों में आप बांट लीजिए। तो अगर लास्ट सिक्स मंथ्स की बात करें तो ये हमारे लिए लेस इम्पॉर्टेंट है, परंतु इम्पॉर्टेंट तो है, बस लेस इम्पॉर्टेंट है। तो अब जब ये लेस इम्पॉर्टेंट है और ये वाला ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, तो इस लिहाज से हमारे ख्याल से कि आप लोगों को इसको जो है वो इसको आप कीजिए। आप जैसे जो कंपाइलेशन आता है, कंपाइलेशन आता है जिसमें कि आपका पूरा छः महीने की स्ट्रेटजी, छः महीने का करंट अफेयर्स आपका प्रिपेयर हो जाता है, उससे आप इसको कीजिए। और उसमें भी अगर हम बात करें तो स्पेशली जो है अभी आ, एक घटना चक्र की बुक आती है और एक आती है बुक घटना सार की। तो घटना चक्र या घटना सार की जो बुक आती है ये आपकी अभी आ, पेट एग्जाम के पहले ये जो है आई भी हुई थी। आप उससे आपका पूरा अप्रैल मई से लेकर के और अभी तक का करंट अफेयर्स वो सारा जो है तैयार हो जाएगा और इसको आप ले सकते हैं। इसमें आप ये मान के चलिए कि आपका अप्रैल अप्रैल मई से लेकर के ये सीधा अक्टूबर नवंबर सॉरी सितंबर तक आपका ये तैयार हो जाएगा। और उसके बाद कई यहाँ पर जो है या फिर ऐसे ही घटना चक्र की भी आई हुई है, इसको आप खरीद के इससे तैयारी कर लीजिए, या फिर हो सकता है जिन लोगों ने भी पेट के लिए खरीदी हो तो उनके पास ऑलरेडी अवेलेबल होगी, आप उनको पढ़ लीजिए, उनके मेन मेन जो टॉपिक्स हैं उनको पढ़ लीजिए। दूसरी बात की ये जो इस पे है तो इस पे आप मंथली बेसिस पे चलिए, मंथली बेसिस पे चलिए। मंथली बेसिस पे अगर बात करें तो कौन सी magazine, तो एक तो घटना चक्र की magazine ये मंथली बेसिस पे आती है, ये काफ़ी अच्छी magazine है जो कि आपके यूपी के एग्ज़ाम्स के लिए एकदम आ, कह सकते हैं रामबाण का काम करती है ये, या फिर घटना सार भी उसी प्रकार की है, दोनों ही आ, टक्करी की magazine है, अच्छी magazines हैं। तो घटना चक्र की magazine आप ले सकते हैं, या फिर अगर आप इसके अलावा मान लीजिए कि आप आ, कुछ लोग पीडी पढ़ते होंगे, प्रतियोगिता दर्पण, कुछ लोग हो सकता है दृष्टि करंट अफेयर्स टुडे पढ़ते हो, डीकैट, या फिर हो सकता है इसके अलावा भी आप कोई भी magazine पढ़ रहे हैं आप उसको भी पढ़ सकते हैं। सभी मैगजीन्स अपनी जगह पे अच्छी हैं और बेसिकली न्यूज़ तो सेम ही रहती है, उसी को बस प्रस्तुत करने का तरीका अलग होता है कुछ। तो उस पर जो है आप ये संशय मत रखिए कि मैं जो magazine पढ़ रहा हूँ बेकार है या अच्छी है, ये सब चीज़ आप जिसको रेगुलरली फॉलो करते हैं उसको आप कर सकते हैं। परंतु यहाँ पर देखिए कि घटना चक्र जो है वो यूपी के एग्जाम्स के लिए और स्पेशली अगर हम बात करें यूपीपीएससी के एग्जाम्स के लिए तो वो काफ़ी अच्छी मानी जाती है। आप अगर इसको भी पढ़ रहे हैं तो आप पढ़िए, मगर लास्ट में जब एग्ज़ाम आए, जब एग्ज़ाम टाइम आता है तो उस समय पे ये लोग एक कंपाइलेशन निकालते हैं सिक्स मंथ्स का। तो उस कंपाइलेशन में आप घटना चक्र या घटना सार, इन दोनों में से कोई लेके एक बार उसको कंप्लीट कर लीजिएगा। इससे आपका जो है एक होलिस्टिक वे में आपकी तैयारी हो जाएगी, क्योंकि दृष्टि करंट अफेयर्स टुडे हो या प्रतियोगिता दर्पण हो, इससे ये गारंटी नहीं ली जा सकती है कि आपका यूपीपीएससी के जो भी एग्जाम्स हैं उनमें ये सारे के सारे प्रश्न फंसा ही देंगे। परंतु इन सब बुक्स के बारे में ऐसा माना जाता है, चाहे वो घटना चक्र हो या हाल के इधर चार से पाँच वर्षों में ये घटना सार आई हुई है और ये बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो गई है। तो ये दोनों ही बुक इक्वल महत्व की है, आप इन पर जो है रिलाई कर सकते हैं। अगर आप इन पे भी तैयारी कर रहे हैं तो आप इसको करते रहिए, लेकिन लास्ट टाइम पे एक बार कंपाइलेशन जरूर देख लीजिएगा। तो यानी कि मंथली बेसिस पर आपको एक magazine पकड़ के चलनी है, उसको कम तैयारी करनी है उससे। तो साथ ही जो पिछले छः महीने हैं उनके लिए आप घटना सार या घटना चक्र की जो magazine आपके पास ऑलरेडी है या फिर आप खरीद लीजिए इसको मार्केट से, इसको आप एक बार पढ़ डालिए। तो इससे आपका एक सरसरी निगाह निगाह से, क्योंकि देखिए कंपाइलेशन जो भी होता है, यानी कंपाइलेशन को hindi में आप कह सकते हैं कि आ, जैसे जो बंडल आप कह सकते हैं कि इतने मंथ्स का आपको इकट्ठा एक जगह पे संग्रह मिल जा रहा है, संग्रह कह सकते हैं आप। तो ये संग्रह जो है आपका, इसमें क्या रहता है कि जितना भी ये छः महीने का है उसको वो शॉर्ट में ही ऑलरेडी देते हैं, बहुत जो इंपॉर्टेंट होते हैं उन्हीं को देते हैं, जबकि मंथली बेसिस पे जो कम इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं वो भी इसमें डाल देते हैं। तो एक आप डिटेल्ड वे में इसको तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मंथली बेसिस पे यहाँ पे ये, उसके बाद देखिए कि हम लोगों का क्विज, हम लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप जो है हमारा, आपको पता ही है, InFocus Civil Academy नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, उसमें हम लोग इसकी क्विज भी करा रहे हैं फ्री में। उसमें आपको जो है डेली बेसिस पर प्रश्न मिलते हैं करंट अफेयर्स के, बहुत चुनिंदा प्रश्न जो कि आपके परीक्षा के लिहाज से इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। उसी प्रकार से हम लोग जो है वीडियोस के माध्यम से और पीडीएफ के माध्यम से जल्दी हम लोग जो है करंट अफेयर्स पर आ, ऐसा कुछ लाने की सोच रहे हैं जिसमें कि हम लोग ये जो पिछले छः महीने इसको हम लोग इसी एक महीने में जल्दी से इसको सारा कवर करा दें और जितने भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि आपके परीक्षा में पूछे जा सकते हैं उनको हम लोग जल्दी से कवर करा दें और साथ ही मंथली बेसिस पर तीन चार वीडियोस के माध्यम से आपका मंथली बेसिस पर भी कवर कराते रहें और ये जो पिछला है इसको भी कवर करा दें। तो इसके लिए जो है वीडियो लाने की हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं और उसका साथ में आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा और ये सब कुछ निःशुल्क रूप में उपलब्ध रहेगा। तो अगर आप लोग इस करंट अफेयर्स के वीडियोस के लिए इंटरेस्टेड हैं या पीडीएफ के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप प्लीज़ इसमें कमेंट कीजिएगा, उसी हिसाब से फिर हम आगे विचार करेंगे कि इस पर हम लोगों को ऐसा वीडियो लाना है या नहीं लाना है। ठीक है, तो ये रहा आपका पूरी करंट अफेयर्स की स्ट्रेटजी जो कि आप इन बुक्स से आप फॉलो करके और करंट अफेयर्स इसकी आर ओ आर ओ की तैयार कर सकते हैं। उम्मीद है आपको इससे लाभ मिला होगा इस वीडियो।